Hello friends, welcome to my channel Swati's Rasoi. आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ moong dal appam. यह बहुत ही हेल्दी और टेस्टी होता है। यह कम तेल में फटाफट तैयार होने वाला नाश्ता है। इसे बच्चे बहुत पसंद करते हैं। आप इसे चटनी या सॉस के साथ बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। यह बहुत ही हेल्दी होता है। आप इसे ज़रूर बनाइए। रेसिपी देखने के लिए पूरी वीडियो को देखिए। आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड और रिलेटिव में इसे शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए।
सब्सक्राइब करने के लिए रेड बटन को प्रेस कीजिए, उसके बाद बेल आइकॉन को दबा दीजिए, जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो को आप सबसे पहले देख पाएंगे।
एक कप धुली हुई मूंग की दाल, जिसे मैंने छः घंटे पानी में सोख किया है और उसका पानी निकाल लिया है। एक बड़ा चम्मच धनिया पत्ती बारीक कटी हुई, चार हरी मिर्च कटे हुए, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा चम्मच नमक या टेस्ट के अकॉर्डिंग, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, वन फोर्थ छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच खाने वाला सोडा और एक बड़ा चम्मच रिफाइंड ऑयल। एक जार लेंगे, उसमें मूंग का दाल डालेंगे और हरी मिर्च। इसे पीसकर बारीक पेस्ट बना लेंगे। दाल पीस लिया है। इसे पीसने में मुझे आधा कप पानी लगा है। अब इसे एक बॉल में निकाल लेंगे। दाल निकाल लिया है। अब हम इसमें डालेंगे नमक, हल्दी, काली मिर्च पाउडर, अदरक लहसुन का पेस्ट, जीरा पाउडर, खाने वाला सोडा और धनिया पत्ती। अब इसे अच्छे से मिला लेंगे। दाल को अच्छे से मिला लिया है। एक अप्पे पैन लेंगे, उसमें थोड़ा थोड़ा ऑयल स्प्रेड करेंगे। इसमें थोड़ा थोड़ा ऑयल ही स्प्रेड करना है। यह बहुत कम तेल में बनने वाला नाश्ता है। ऑयल स्प्रेड कर लिया है। अब हम इसमें एक एक चम्मच यह मिश्रण डालेंगे। अब इसे मीडियम फ्लेम पर दो मिनट ढककर पकाएंगे।
अब हम इसे पलट लेंगे। इसे पलट लिया है। अब इस पर थोड़ा-थोड़ा ऑयल डालेंगे। इसमें बहुत कम ऑयल डाला जाता है। अब इसे एक मिनट और पकाना है। अप्पे तैयार हो गया है। यह देखिए कितना अच्छा बना है। अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। मूंग दाल के अप्पे तैयार है। यह बहुत ही स्पंजी बना है। यह देखिए।
Moongdal appam तैयार है। यह कम समय में बनने वाला बहुत ही हेल्दी डिश होता है। इसे बच्चे बड़े सभी बड़े ही शौक से खाते हैं। आप इसे बनाइए। आपको मेरी यह वीडियो कैसी लगी अपना एक्सपीरियंस नीचे कमेंट सेक्शन में लिख भेजिए। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल को ज़रूर प्रेस कीजिए, जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर आ जाए। अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पेज पर देखते हैं तो मेरे फेसबुक पेज को लाइक कीजिए, इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कीजिए। Thank you.